पिरियड के बाद कब सीर्दोने से तुरंध के तुरंथ प्रेग्नेंसी को जाती है कब क्या करना है कब टैसे करना है तो आज के वीडियो में आपके सारे के इसारे ब वocy केवाधियों, ELO Family'Day के अपका हमारे चैनल में बहुत बहुत व्याक आदेय। lure होथा क्या है कि अपने घर में, बाहर में, अपका रipliक है, लेकिन कितने गरों में इसका नाम लेना भी वरिजित होता है, कितने लोग सरम के मारे इसके बारे में कुछ समझते नहीं है जानते नहीं है इसलिए उनको आगे चलके परिशानी होती है इन फर्टिलिटी की सिकार उन महिलाएं हो जाती है क्योंकि हर वक्त अपनी मनमानी करती रहती है किसी दूसरे का नहीं सुनती है क्योंकि period में जो है रजस्वला परिचाली का हो गया या फिर आपके घर में जो दादी नानी होगी वो सभी लोगों ने वताया होगा कि period के तीन दिनों के बार धींबार दूलने चाहिए इस चीज के लिए सभी लोग मना करते हैं कि आपको तीन दिनों तक hair wash बिल्कुल नहीं करने हैं क्योंकि इसमें क्या होता है कि जब एक महिला को period आता है तो उस समय body बिल्कुल गरम रहती है और आप तीन दिन के पहले तीन दिनों तक बिल्कुल ही अच्छे खासे flow आते हैं ज जिसका अच्छा period है 28-30 दिन की period की cycle है और अच्छी जिन की period आती है उनकी period में कोई कमी नहीं है उनको अच्छे खासे flow उनका आता है तो तीन दिनों तक आपकी body बिल्कुल गरम रहती है चोथे दिनों के बाद चोथे दिनों में आपको अपना hair wash यानि कि पूरा नहाना च चाहिए और hair wash करने चाहिए नहीं तो तीन दिनों के पहले आप करते हो तो जो period में जो आपके blood के flow रहते हैं वहीं पर रुक जाते हैं क्योंकि body पहली गरम रहती है और जो period के flow आते हैं और जो परणा-परगत समय से आते हैं और स्टर्स से अगर पानी डालके नहां होगे तो यहां पे extrusion position जो हार्मोन है उसका level कम हो जाता है आपका uterus में contraction होने लगते हैं और आपकी body ठंडी पर जाती है जब body ठंडी पर जाती है तो इसमें होता क्या है कि जो आपका period का flow आने मतलब जो कि जो अभी blood अंदर बचा है वो बाहर निकलने वाराता है वह वह वहीं होते हैं क्लोट के रूप में चेंज होजाता है क्लोट के रूप में चेंज हो जाता है अगर आपको इस इस्तेमाल करके देखिएगा तो आपको पूरी की पूरी बात समन में आ जाएगी तो वहाँ पे ओचीज क्लोट के रुप में बदल जाता है और जो अगला पिरियड जो अगले महीने वाला पिरियड आपका आएगा तो वहीं क्लोट आपको आने लगेंगे और यहीं पे आपका हार्मोन डिस्बैलेंस हो जाएगा और आपकी जो पिरियड की फ्लो है जो है डिस्बैलेंस आने लगेगी आपका पिरियड जो है डिस्बैलेंस हो जाएगा दूसरी बात friends कि यहीं पे अगर आपका जो period है आ रहे हैं आप जो है negativity सोच रहे हो हो, contact बना रहे हो या फिर और जो है अनहाजी कुछ भी कर रहे हो तो यहाँ पे भी आपको समस्या दिक्कत आने लगेगी क्योंकि period के flow में आपको कभी भी contact नहीं बनाने चाहिए क्योंकि इसे infection का chance बहुत जादे होते हैं कम से कम पास दिनों तक तब बिल्कुल नहीं बनाने चाहिए तीसरी बात फ्रेंड्स की चौत्रे दिन आप हैर वास कर लीजे और हैर वास करने के बाद यह नहीं है कि अभी तो आपका period खतम होगा अभी आपका period चल रहा है अभी आपका जो period का flow है थोड़ा कम हुआ है कॉंटेक्ट में रहोगे यानि 21-22 दिन, 24-25 दिन की है तो छट्वे दिनों से कॉंटेक्ट में रहना सुरू करोगे और कम से कम 10-12 दिन तक आप को बनाने है अल्टरनेट डेस पे एक दिन छोड़के एक दिन बनाने है तो ऐसे में आपको तुरन के तुरन pregnancy हो जाती है अग आपका 10-12 दिनों तक ovulation नहीं होगा अगर period की cycle जो है मान के चलिए कि 28 दिन और 30 दिन की है तो आपका ovulation का date जो है होगा 14-16 दिन होगा तो जब 10-12 दिन के बाद से अगर आप alternate days पे जो है contact बना होगे तो आपको pregnancy हो जाएगी क्योंकि इस समय आपका ovulation जो है ovulation का होता है यह normal period की cycle consider किया राता है अगर आप जो हर महिला की period का cycle होता है अलग-अलग होता है आप अपने period के cycle के हिसाब से देखिएगा कि आपका कितने दिनों का period आता है कितने दिनों पे आता है कितने दिनों पे नहीं आता है हर महिला का यह कोई जरूरी नहीं है कि 28 दिन पे और 30 दिन पर आता है, 28 दिन, 30 दिन, 35 दिन, ये बिल्कुल नॉर्मल साइकल होती है, अब बात करते हैं, फ्रेंट्स की जो पिरियड का बीच का जो साइकल होता है, ये किसी को समझ में नहीं आता है, तो देखो, एक्जामपल के तोर पर मैं समझाती हूँ, कि जैसे आपका पिरियड का जो डेट है, वो 5 तरीक को है, जैसे कि 5 सितमबर को है, और 5 जो है, अक्टूबर को आपका पिरियड आने वाला है, तो 5 सितमबर से लेके 5 अक्टूबर के बीच में जतना दिन है, जैसे कि 5 के बात छे, 7, 8, 9, 10, ऐसे मतलब जतना दिन आ रहा है, इसको पिरियड का साइकल पिरियोड का लेंध बोला जाता है be việc नों का होता है कि इसको आप क необход कीजिए कि आप का कितिने दिनों का आ रहा है अपको एस समय और है तो काम करिए की दाद से समझे पर मेंहें ऐसे बाइध कर कर लिजी और तीसरी बात फ्रेंड्स की जब महिला को पिरियड आते हैं उस समय महिलाओं को बहुत ज़्यादा है भी काम है भी वरकाउत है भी चीजे है भी तलबुना बिल्कुल भी एबॉइड करने चाहिए उस समय क्या होता है कि उस समय जो आपकी बॉड़ी होती है पूर बहुत ज़्यादा जो यह भी बात आ रहा है कि मेरे से पहले साधी से पहले मेरा पिरियड सही आते थे लेकिन जो ही मेरे साधी हुई तो मेरा पिरियड गड़बड होगे ऐसा क्यों तो देखो डियर जब एक लड़की की साधी होती है तो वहां पे बहुत सारे उतार होता है इसलिए जो पिरियड है यह डिस बैलेंस हो जाते हैं बहुत जादा धर का टेंशन परिवार का टेंशन हस्बेंट का टेंशन उसके बाद जो आपकी पहले बॉड़ी थी यानि कि पहले आप कॉंटेक्ट वगरा में नहीं रहते थे लेकिन अब जो है वो सारा काम आ जाओगे और उस चीज को एक्सेप्ट आपकी वॉड़ी कर लेगी तो जब आपकी वॉड़ी उस चीज को एक्सेप्ट कर लेती है तो उस चीज को बिल्कुल होई पट्री पे उस चीज पट्री पे आजाती हो उस चीज सही हो जाती है ऐसा नहीं है कि डिस बैलेंस ही चलता तो आप अपने खान पान टेंसन तनाव को बिल्कुल चेंज कर दीजिए और इस समय जब मैरेज हो जाती है तो जो पहले की लाइफ थी और जो अब की लाइफ थी इसमें जमील और आसमान के अंतर हो जाते हैं तो इसको बैलेंस जब करोगे तो यह चीज सारी जो समस्याएं आ रहे हैं तो चीज सही हो जाएदी लेकिन इसको बैलेंस करना आपको है आप इसको बै ensuring जो जाएगा बहुत जब को बहुत आपको समझना पडएगा जानना पड़ेगा और इसमें को बहुत जैसे कि इस पर मैंने एक डिकेड़ विडियो भी वसाना के रखे हैं अगर उस उस वीडियो को देखोगे तो आपको समझने आएंगे कि पिरियाड में कौन-कौन सी पॉटिकुलर चीज नहीं करने चाहिए और कौन-कौन से चीज करने चाहिए आई हो फ्रेंड्स की आपके सवालों का मैंने जवाब देने की कोशिस की है तो चैनल को ज़रूर सब्स्राइब कीजिएगा और कोई भी क्वाईरी होगे तो कमेल बॉक्स में जरूर दीजिएगा मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक थैंक्यू परवाचिन आप अपना क्याल रखिए और मेरा इंस्टाग्राम आइडिया